हाय एवरीवन, देखिए इस वीडियो में बहुत ही सिंपल सा ये लेस Bunai डिज़ाइन। इस डिज़ाइन को आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट्स में अप्लाई कर सकते हैं। इस पैटर्न को बनाना और याद रखना दोनों ही बहुत आसान है और इसके लिए आपको टेन प्लस थ्री के मल्टीपल में फंदे कास्ट ऑन करने होंगे। तो चलिए अब हम इस डिज़ाइन को बुनना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मेरे पास है टोटल तेरह फंदे, जिसमें शुरुआत के तीन फंदे और लास्ट के तीन फंदे साइड स्टिच है और बीच के सात फंदे पर ही हमारा डिज़ाइन बनेगा और यही सात फंदे को हम हर एक तीन तीन फंदे के गैप पर रिपीट करेंगे। तो रो वन राइट साइड से इस रो में पहले तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो और तीन। नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे और इस दो फंदे को आगे की तरफ से सीधा बुनते हुए घटाएंगे। ऊन आगे की तरफ एक फंदा सीधा, फिर से ऊन आगे की तरफ और इस दो फंदे को पीछे की तरफ से एक साथ बुनेंगे। नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे और लास्ट के बचे हुए तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो और तीन। अब हम रॉन्ग साइड रो टू में आ गए हैं। रो टू आगे के सभी रॉन्ग साइड रो में हम सभी फंदे को उल्टे ही बुनेंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि मेरी सारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब हम राइट साइड रो थर्ड में आ गए हैं। इस रो में भी पहले तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो और तीन। नेक्स्ट दो फंदे को एक साथ सीधा बुनते हुए घटाएंगे। ऊन आगे की तरफ तीन फंदे सीधे, एक, दो और तीन। ऊन फिर से आगे की तरफ और इस दो फंदे को पीछे की तरफ से एक साथ बुनेंगे और लास्ट के बचे हुए तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो और तीन। तो ये रो भी हमारी कंप्लीट हो गई है। इसके बाद नेक्स्ट रॉन्ग साइड रो में हम सभी फंदे को उल्टे बुनते हुए रो फोर को ही बुन करके कंप्लीट कर लेंगे। और रो फोर तक बुन लेने के बाद अब इस डिज़ाइन को कंटिन्यू बनाने के लिए आपको फिर से रो वन टू फोर को रिपीट करना होगा और ये प्यारा सा डिज़ाइन जो है इस तरह से आगे आगे बनते जाएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care of yourself, thanks for watching and bye.